दोस्तों, Google Ads कोर्स के इस वीडियो में आज हम बात करेंगे कौन सा ऐसा कंटेंट है, ऐसी कैटेगरीज हैं जो बैन है Google Ads के ऊपर, जिसके ऊपर आप एड्स चला ही नहीं सकते। ये जानना ज़रूरी है क्योंकि बहुत सारे लोग उस कैटेगरीज के अंदर आते हैं और क्योंकि उनको पॉलिसीज़ की नॉलेज नहीं होती तो उनके बार बार या तो अकाउंट सस्पेंड होते हैं या हमेशा के लिए ब्लॉक होते हैं। और वो लोग गलती क्या करते हैं कि अकाउंट सस्पेंड हो गया वो दोबारा अकाउंट बनाते हैं, फिर सस्पेंड हो गया वो दोबारा अकाउंट बनाते हैं। इस तरीके से वो अपना टाइम पैसा दोनों वेस्ट करते हैं, बिकॉज जो चीज़ प्रोहिबिटेड है, जो चीज़ बैंड कैटेगरी के अंदर आती है, उसके ऊपर आप ऐड नहीं चला सकते। कुछ एक ऐसी कैटेगरीज होती हैं इनके जिनके बारे में अगर आप डिटेल में पढ़ोगे तो उसमें प्रोहिबिटेड तो है, वो चला तो नहीं सकते, मगर कुछ ऐसी लिमिटेशंस हैं, कुछ ऐसे प्रोटोकॉल्स हैं, उनको अगर आप फॉलो कर लोगे और वो कंडीशंस मैच हो गई तो आप उस पर एड्स चला सकते हो, बट वो बहुत लिमिटेड होता है। तो यहाँ पर आज इस वीडियो में हम आपको क्या बता रहे हैं कि if we are running ads for our industry on Google we must know, क्योंकि अगर आप अपनी इंडस्ट्री के एड्स चला रहे हो गूगल पे तो आपको पता होना चाहिए कौन सा कंटेंट प्रोहिबिटेड है गूगल के ऊपर। तो समझते हैं, सबसे पहला होता है काउंटरफिट गुड्स, किस तरीके का कंटेंट और कौन सी कैटेगरीज। तो काउंटरफिट गुड्स क्या हैं? काउंटरफिट गुड्स कंटेन करती हैं ट्रेडमार्क या लोगो जो कि किसी से मिलता जुलता है या किसी का है। अब पहले क्या होता था, पहले ना ब्रांड्स के ऊपर लॉ नहीं था। ये आज से मैं आपको तीन चार पाँच साल पहले की बात बता रहा हूँ। तब आप फेसबुक पे देखो, गूगल पे देखो, लोग एड्स चला रहे हैं, कोई रीबॉक का ऐड चला रहा है, ठीक है, कोई आ, आ, मतलब किसी और ब्रांड का ऐड चला रहा है, कोई नाइकी का ऐड चला रहा है, मतलब अलग अलग, कोई सैमसंग का ऐड चला रहा है और उनके प्रोडक्ट्स बेच रहे हैं। कोई लोग जेन्युइन प्रोडक्ट्स बेचते थे, कुछ लोग डुप्लीकेट और मतलब आ, मतलब फर्स्ट कॉपी भी बेचते थे। अब होता क्या था कि वहाँ पर ब्रांड्स को लॉस होता था क्योंकि उनका ब्रांड खराब हो रहा है ना, लोग तो सैमसंग समझ के या कोई प्रोडक्ट समझ के उसको खरीद रहे हैं, मगर हो क्या रहा है वहाँ पर ब्रांड की वैल्यू गिर गई, लोगों को गलत चीज़ पहुँची, बैड नेम भी हो गया। तो इसके ऊपर लॉ तो आना था क्योंकि हज़ारों लोग हैं, करोड़ लोग हैं, कैसे आप रोक सकते हो। तो फिर एक पॉलिसी आई जिसके ऊपर फिर एक सख्त लॉ बना कि अगर आप वो फेसबुक हो चाहे गूगल हो, वो दोनों में है और, और कोई भी प्लेटफॉर्म हो, सब में लागू होगी। तो इस बात को आप ध्यान रखिएगा कि मान लीजिए अगर आप नाइकी का कोई प्रोडक्ट बेचना चाहते हो, उसमें नाइकी का प्रोडक्ट आ रहा है, उसका लोगो आ रहा है, ठीक है, और आप उसके एड्स चला रहे हो, तो वो ऐड बंद होंगे ही।
क्योंकि आपके पास या तो उनका ऑथराइजेशन लेटर होना चाहिए या आपके पास उनके कुछ बिलिंग या कैसे ना कैसे आपके पास कोई प्रूफ होना चाहिए कि आप ऑथराइज्ड हो उनके लोगो, उनके प्रोडक्ट्स को बेचने के लिए, उसके बिना आप नहीं बेच सकते। अगर आपने ऐड चला भी लिया किसी भी तरह तो वो रिव्यू में और लॉन्ग टर्म के अंदर बंद हो सकता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं डेंजरस प्रोडक्ट्स और सर्विसेज, जैसे कि ड्रग्स। ड्रग्स का मतलब मैं कोकीन, अफीम, इन सब चीज़ों की बात नहीं कर रहा हूँ, दवाइयों को भी बोला जाता है, आप सब जानते हैं। तो ड्रग्स और ड्रग्स से रिलेटेड इक्विपमेंट्स जैसे इंजेक्शन्स वगैरह जो ड्रग्स को लेने करने के लिए यूज़ होते हैं, उसी से रिलेटेड और भी इक्विपमेंट्स आते हैं, उनकी मैं बात कर रहा हूँ। साथ के साथ वेपन्स, एक्सप्लोसिव मटेरियल्स, फायरवर्क्स और ऐसी ही हार्मफुल प्रोडक्ट्स, टबैको या उनसे रिलेटेड, इन पे आप एड्स नहीं चला सकते और चलाना भी नहीं चाहिए। अब हम बात करते हैं अल्कोहल की। वाइन, ये भी देखा जाए तो ये नशीले पदार्थों में आता है और इनके ऊपर भी एड्स बैन है। तो बियर हो, वाइन हो, किसी भी तरीके का अल्कोहल है, उस पर आप एड्स नहीं चला सकते। गैम्बलिंग एंड गेम्स, तो जुए से रिलेटेड, लकी ड्रॉ से रिलेटेड, जैकपॉट से रिलेटेड, ठीक है, और उसी तरीके की अगर गेम्स हैं, ठीक है, तो वहाँ उनके ऊपर आप एड्स नहीं चला सकते, ठीक है। तो अब कई जगह ऐसा होता है कि आप गेम्स के आपने देखा होगा एड्स चल रहे होते हैं, मगर दोस्तों वहाँ पर कुछ पर्टिकुलर टाइप की गेम्स हैं और उनकी कुछ कंडीशंस हैं, कुछ लिमिटेशंस हैं, तो उसके लिए आपको गूगल टीम से बात करनी पड़ती है और वो कंडीशंस को फुलफिल करना पड़ता है, तब आप चला पाते हो, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं, कुछ और प्रोहिबिटेड चीज़ें हैं जैसे कि कॉपीराइट। अगर किसी कंपनी ने या किसी इंडिविजुअल ने किसी चीज़ की कॉपीराइट ले रखी है और आप उसके ऊपर ऐड चलाते हो, ठीक, तो भी आप नहीं चला सकते। उसके अलावा health care and medicine, health care medicine एक ऐसी कैटेगरी है जिसमें सबसे ज़्यादा इन प्लेटफॉर्म्स को ध्यान देना होता है, बिकॉज ये जो प्रोडक्ट्स होते हैं जो हम बेचना चाहते हैं वो डायरेक्ट लोगों की सेहत से, ठीक है, मतलब खिलवाड़ है। अगर आप ज़रूरी तो नहीं ना हर इंसान उस प्रोडक्ट को बेचने के लिए केपेबल है या ऑथराइज्ड है, बट वो बस पैसा कमाने के लिए उसको बेच रहा है, तो वहाँ पर सिर्फ जो रिकॉग्नाइज्ड या ऑथराइज्ड इंस्टीट्यूट्स होते हैं या कंपनीज होती हैं, इंडिविजुअल्स होते हैं जिन पे वो अथॉरिटी होती है, ऑथराइजेशन होती है, वो ही उन चीज़ों को बेच सकते हैं। हर कोई नहीं बेच सकता, बिकॉज वहाँ पर आप लोगों की हेल्थ प्रोडक्ट दे रहे हो, उनसे उनकी हेल्थ को डैमेज हो सकता है। और कहीं पर भी अगर यूज़र्स की हेल्थ को या उनको किसी भी तरीके का नुकसान हो सकता है तो ऐसी चीज़ों पे एड्स नहीं चलाया जाता है या नहीं चलने दिया जाता है। ये चाहे गूगल है, चाहे फेसबुक है, चाहे कोई और भी प्लेटफॉर्म है।
मगर फिर भी मैं आपको बोल रहा हूँ हेल्थ प्रोडक्ट्स के ऊपर एड्स चलते हैं, उनके ऊपर कुछ पॉलिसीज़, कुछ तरीके होते हैं। अगर आपको भी हेल्थ से रिलेटेड प्रोडक्ट्स वगैरह पे एड्स चलाने हैं तो हमारे पास उसकी स्पेशलाइजेशन है, हमारे पास एक्सपीरियंस है, बिकॉज हम पंद्रह साल से काम कर रहे हैं। तो कुछ अगर आपकी कैटेगरीज हैं जिस पे हमको लगता है कि एड्स चल सकते हैं और इस तरीके से चल सकते हैं, तो आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। Marketing Fundas की वेबसाइट पे जाके आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। लीगल रिक्वायरमेंट्स, बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो लीगल लॉ वगैरह से रिलेटेड हैं, ठीक है, उनके ऊपर आप एड्स नहीं चला सकते हो। और सेक्सुअल कंटेंट, इस तरीके का जो भी कंटेंट है उसके ऊपर भी एड्स नहीं चला सकते। तो उम्मीद करता हूँ कि मेन मेन चीज़ें तो आपको समझ में आ गई होंगी। अगर आपके प्रोडक्ट या सर्विसेज इनसे रिलेट करते हैं या कहीं ना कहीं आप इनमें डील करते हो या इन सेक्टर, सेगमेंट्स, इंडस्ट्रीज में डील करते हो, तो आपको इनकी पॉलिसीज़ को और अच्छे से पढ़ना है, इन डेप्थ पढ़ना है। इससे पहले वाले वीडियो में मैंने आपको बताया है कि कहाँ से जाके आप अपने इंडस्ट्री से रिलेटेड पॉलिसीज़ को और डिटेल में पढ़ सकते हो, गूगल पे सर्च कर सकते हो, ताकि आप उसके हिसाब से एड्स बनाओ और आपके एड्स या अकाउंट रिस्ट्रिक्ट बंद ना हो। उम्मीद करता हूँ इन्फॉर्मेटिव वीडियो होगी। Thank you.